स्टूडेंट, आज हम आपके लिए लेके आए हैं C++ के कंसेप्ट, जिसमें हम C++ की एक सीरीज़ बनाने वाले हैं, जिसमें हम C++ के पूरे कोड आपको बताएंगे। फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम से लेके लास्ट तक पूरी एक सीरीज चलेगी, जिसमें हम C++ टोटली आपको सिखाने वाले हैं। तो जब हम C++ ओपन करते हैं तो ये इंटरफेस आपको दिखाई देगा। क्लियर? इसके अंदर पहला फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम हम बनाने जा रहे हैं, जिसके अंदर क्या होगा, हम एक ऐसा कोड करना है कि जिससे आउटपुट स्क्रीन पे जस्ट हमें एक मैसेज मिले। तो C++ में क्या कोड होगा जिससे कि आउटपुट पे एक मैसेज, जस्ट एक मैसेज आए। तो this is the first basic program of your C++। तो C++ का पहला बेसिक प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं। सबसे पहला वॉइड मेन का ब्लॉक होगा। वॉइड मेन एक ब्लॉक लगाएंगे, ये ब्लॉक ब्रैकेट स्टार्ट और ब्रैकेट बंद करेंगे तो ये ब्लॉक माना जाता है। इस ब्लॉक में कोई भी कोड हम करेंगे उस कोड को कंपाइलर एग्जीक्यूट करेगा, आउटपुट पे दिखाएगा। तो सबसे पहला फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम की हम बात करें, हर प्रोग्राम की जो बेसिक रिक्वायरमेंट रहने वाली है वो है आपका वॉइड मेन का block. Void main bracket start bracket बंद, इस पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर हम सारे कोड लिखने वाले हैं। क्लियर? तो आउटपुट स्क्रीन पे जस्ट हमें एक मैसेज देखना है। फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम ये है हमारा, और कैसे वो होगा। कोई भी मैसेज हमें आउटपुट स्क्रीन पे देखना है तो वॉइड मेन के ब्लॉक में हमें कोड करना होगा, उस मैसेज को लिखना होगा। जैसे मैं लिखता हूँ welcome to thecomputerdiary. Clear? Welcome to thecomputerdiary. Void main के ब्लॉक में मैंने लिख दिया। इसका मतलब वॉइड मेन के ब्लॉक में जो भी लिखेंगे वो आउटपुट स्क्रीन पे हमें दिखाई देगा, बट कुछ रूल और रेगुलेशन साथ हमें फॉलो करने होंगे। वॉइड मेन के ब्लॉक में जो भी सीक्वेंस कोड की होगी उसको वो रन करेगा, बट कुछ रूल्स रेगुलेशन के साथ। पहला रूल, आउटपुट स्क्रीन पे दिखाने के लिए कोई भी मैसेज उसको एक इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट का यूज़ करना होगा, जो कि है आपकी सी आउट। सी आउट इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को हम यूज करेंगे और मैसेज को इन्वर्टेड कोमास के अंदर लेंगे और लास्ट में लगाएंगे सेमी कोलन। तो पहली बात वॉइड मेन का ब्लॉक। दूसरी बात क्या है, कोई मैसेज हमें दिखाना है तो उस मैसेज को सी आउट के ब्लॉक में राइट करेंगे, इन्वर्टेड कोमा के अंदर कुछ स्पेशल सिंबल जो हमने साथ में यूज किए हैं, और लास्ट में लगाना होगा सेमी कोलन। तो इससे हम आउटपुट स्क्रीन पे कोई मैसेज देख सकते हैं। बट अब रूल नंबर टू, अब आपने सी आउट का यूज किया, हमें पता है सी आउट से हम मैसेज आउटपुट स्क्रीन पे देख सकते हैं। सी आउट से ही क्यों मैसेज आया? क्योंकि सी आउट से रिलेटेड पहले से कोडिंग की जा चुकी है, वो लाइब्रेरी में ऑलरेडी डेवलप किया हुआ है कि सी आउट से मैसेज आएगा। तो उस लाइब्रेरी की उस फाइल को जिसमें सी आउट को डिफाइन किया हुआ है, उस फाइल को इस प्रोग्राम में इंक्लूड करना होगा। अगर आप सी आउट की उस फाइल को इस प्रोग्राम में इंक्लूड नहीं करोगे तो सी आउट वर्क नहीं करेगा। तो हेडर फाइल बोलते हैं उसको, उस लाइब्रेरी फाइल बोलते हैं। उस लाइब्रेरी फाइल को हमें हैश के साथ, शिफ्ट के साथ हैश प्रेस करेंगे, इंक्लूड करेंगे हम उस फाइल को, include I O S T R E A M I O stream dot H. तो ये पर्टिकुलर हेडर फाइल है सी आउट की। अगर आपने वॉइड मेन के ब्लॉक में सी आउट स्टेटमेंट का यूज किया है कोई मैसेज प्रिंट करने के लिए, तो आपको सी आउट की हेडर फाइल को इंक्लूड करना होगा। वॉइड मेन के ब्लॉक से ऊपर हेडर फाइल इंक्लूड की जाती हैं हैश सिंबल के साथ। Include I O stream, I O होता है इनपुट आउटपुट, स्ट्रीम स्ट्रीम है, डॉट एच क्या है हेडर फाइल। तो input output stream dot H header file का यूज कर रहे हैं हम, इंक्लूड कर रहे हैं इस प्रोग्राम में, ताकि हम सी आउट जो इनपुट आउटपुट फंक्शन है उसका यूज कर सकें। क्लियर? तो अब हमारा प्रोग्राम तैयार हो चुका है मैसेज प्रिंट करने के लिए कि वॉइड मेन का ब्लॉक ले लिया हमने, वो जो कि ज़रूरी होता है, और उस ब्लॉक में जो स्टेटमेंट हम लिखेंगे उनमें से एक स्टेटमेंट हमने लिखी मैसेज के लिए सी आउट और मैसेज यूनाइटेड कोमा में डाल दिया और सेमीकोलन लगा दिया। उसकी हेडर फाइल भी हमने यूज कर ली, कौन सी, I O stream dot H. अब इसके साथ प्रोग्राम को रन करने से पहले हम एक दो स्टेटमेंट और बताते हैं आपको। C L R S C R, ये एक प्री डिफाइंड फंक्शन है जो हम यूज कर रहे हैं ताकि जब भी प्रोग्राम रन होगा तो वॉइड मेन के ब्लॉक से एक एक स्टेटमेंट को उठाएगा। तो पहली statement clear screen, C L R clear, S C R screen. इससे क्या होगा, क्लियर स्क्रीन आउटपुट स्क्रीन पे जो भी ऑलरेडी कोई आउटपुट पड़ी है तो वो साफ हो जाएगी। पहली स्टेटमेंट ब्लॉक क्लियर स्क्रीन लिखा है हमने ब्लॉक में, तो वो साफ स्क्रीन करेगी आउटपुट स्क्रीन की। उसके बाद मैंने सी आउट का यूज़ किया जिससे वो मैसेज आ जाएगा। तो मेन दो स्क्रीन होंगी, एक तो कोडिंग स्क्रीन, एक आउटपुट स्क्रीन। उन दोनों को ध्यान में रखते हुए हमें कोड करना होगा। तो वॉइड मेन का ब्लॉक आउटपुट स्क्रीन क्लियर, उस मेन ब्लॉक में जो भी लिखोगे जिस सीक्वेंस में उसी सीक्वेंस में आउटपुट स्क्रीन पे आएगा। तो पहली सीक्वेंस में हमने लिखा क्लियर स्क्रीन, तो साफ स्क्रीन हो गई। फिर सी आउट का यूज किया जो मैसेज लिखने के लिए यूज होता है, तो इससे मैसेज आएगा, फिर वापस आ जाएगा क्योंकि ब्लॉक बंद हो गया। तो आउटपुट स्क्रीन तो रुकी नहीं काफ़ी टाइम तक, हम देख नहीं पाए। तो एक स्टेटमेंट और यूज कर लेते हैं, get C H. Get C H एक फंक्शन है हमारा प्री डिफाइंड, जैसे क्लियर स्क्रीन है। गेट सी एच होता है गेट करेक्टर। इस फंक्शन का काम क्या होगा, आउटपुट स्क्रीन पे जाके ये हमसे करेक्टर डिमांड करता रहेगा जब इसकी बारी आएगी। तो मैंने मेन ब्लॉक में पहले क्लियर स्क्रीन लिखा, साफ हो गई स्क्रीन। सी आउट जो कि एक मैसेज दिखा देगा, गेट सी एच वर्क करेगा लास्ट में, थर्ड स्टेटमेंट ये है, तो वो रुका रहेगा और वो करेक्टर डिमांड करेगा हमसे, गेट करेक्टर। हम नहीं देंगे, नहीं देंगे वो मांगता रहेगा, आउटपुट दिखती रहेगी। जब भी हम कुछ की प्रेस करेंगे उसको कुछ मिलेगा, उसके बाद वो बंद है ब्लॉक तो वापस आ जाएगा। क्लियर? तो last statement get C H है, गेट करेक्टर देते ही वो वापस आ जाएगा। तो आउटपुट स्क्रीन को रोके रखने के लिए गेट सी एच का यूज किया, जाते ही स्क्रीन को साफ करने के लिए क्लियर स्क्रीन का यूज किया, सी आउट का यूज किया आउटपुट स्क्रीन पे मैसेज दिखाने के लिए। तो फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम हमारा ये है। बट एक बात और, इसमें हेडर फाइल और इंक्लूड करेंगे। क्लियर स्क्रीन और गेट सी एच अगर आपने यूज किया है तो इसकी हेडर फाइल भी आपको इस प्रोग्राम में इंक्लूड करनी ही पड़ेगी। तो हम उस यूज करते हैं include C O N I O dot H. Clear? तो conio C O N I O console input output dot header file. C O N क्या है? कंसोल। आई ओ क्या है? इनपुट आउटपुट डॉट एच क्या है? हेडर फाइल। अगर हमने console dot input output dot header file use की है तो गेट सी एच और क्लियर स्क्रीन वर्क करेंगे, अदरवाइज ये काम नहीं करेंगे। आई ओ स्ट्रीम अगर हमने यूज किया है तो आई ओ स्ट्रीम से क्या होगा कि आपका जो है सी आउट जो स्टेटमेंट है वो यूज़ होगी और वो वर्क करेगी। तो this is your first basic program of your C plus plus. पहले वर्ड में इनका ब्लॉक, उसमें सीक्वेंस में क्लियर स्क्रीन ताकि साफ स्क्रीन आए, फिर मैसेज आए, फिर रुका रहे तो गेट सी एच, सी आउट के लिए हेडर फाइल यूज़ की हमने I O stream dot H, और गेट सी एच और क्लियर स्क्रीन के लिए क्या यूज़ किया हमने कॉनियो डॉट एच। तो अब इस प्रोग्राम को रन करने की बारी है। हम यहाँ कंपाइल पे क्लिक करेंगे, भी कोई एरर तो नहीं कर दिया हमने। कंपाइल, कोई एरर नहीं है। अगर कोई वार्निंग एरर होती तो हमें ये बता देता कि कई बार हम सेमीकोलन ना लगाएं या ब्रैकेट गलत लगा दें, कुछ भी गलती करेंगे तो हमें बताएगा। हमें इस सीक्वेंस में कोडिंग करेंगे तो हमारी गलती नहीं है तो एरर नहीं दिखाया। कंपाइल करने के बाद हम रन पे जाएंगे। रन पे जब क्लिक करेंगे, इसकी शॉर्टकट की भी साथ में दिखाई हुई, कंट्रोल एफ नाइन से भी डायरेक्ट कर सकते हो या आप या रन पे जाके रन पे क्लिक करें। तो इससे क्या होगा, आउटपुट स्क्रीन पे आपका आ गया welcome to the computer diary. तो this is your first program of C plus plus. अब कर्सर ये ब्लिंक कर रहा है लास्ट में डायरी के बाद, तो ये कह रहा है कि गेट सी एच वर्क कर रहा है। यहाँ पे क्लियर स्क्रीन हुआ, मैसेज आया, गेट सी एच चल रहा है। हम हम इसको एंटर प्रेस करेंगे, करेक्टर मिल जाएगा, ख़त्म था तो वापस आ गया। तो this is your first basic program of C plus plus, जिसमें हमने दो हेडर फाइल यूज किए हैं, कॉनियो और आई ओ स्ट्रीम डॉट एच, और वर्ड मेन का ब्लॉक यूज किया है जो कि हर प्रोग्राम के लिए ज़रूरी होगा, और इसकी सीक्वेंस लिखी वर्ड मेन के अंदर भी कौन सी स्टेटमेंट कब हमें लिखनी थी उस हिसाब से, ताकि आउटपुट स्क्रीन हमें दिखाई दे। क्लियर? तो this is your first program of C plus plus. आशा करते हैं आपको ज़रूर समझ में आया होगा। अब आगे इसी को और कंटिन्यू करते हैं हम मैसेज की फॉर्मेटिंग। जो सी आउट यूज किया है, इसमें जो welcome to the computer diary message आया था वो पहले ही इस लाइन में आया था। हम यहाँ स्लैश एन का यूज़ करेंगे, इससे पहले स्लैश एन, स्लैश एन और स्लैश एन, तीन स्लैश एन लगाएं। ये होगा नेक्स्ट लाइन के लिए। आउटपुट स्क्रीन में हम आउटपुट देखना चाहते हैं कि जो मैसेज आया है वो दो तीन लाइनें छोड़ के आए, तो जितनी लाइनें आपको छोड़नी हैं उतने स्लैश एन आपको लगाने होंगे। तो स्लैश एन हमने तीन लगा दिए इसके अंदर। तो क्या होता है, हम कंपाइल करते हैं, कोई एरर तो नहीं हो गया है, और फिर हम रन करते हैं। तो आउटपुट स्क्रीन पे आपको अब दो तीन लाइनें छोड़ के आउटपुट आ रही है, जिसमें welcome to the computer diary थोड़ा सा नीचे आ गया। तीन लाइन ने तीन स्लैश एन लगाए। अब थोड़ा सा हमें राइट साइड शिफ्ट भी करना है, तो स्लैश टी टैब होता है, slash T slash T, tab से वो आगे मूव करेगा एक एक tab, slash N next line के लिए, टैब आगे फर्दर मूवमेंट के लिए। अब हम इसको डायरेक्ट कंपाइल करते हैं या रन कर लेते हैं, तो हमारा जो the computer diary welcome to the computer diary message है वो आगे मूव हो गया। क्लियर। तो ये हम सी आउट में दो स्टेटमेंट यूज़ की है, स्लैश एन और slash T. Slash N next line को रिप्रेजेंट करता है, स्लैश टी टैब को रिप्रेजेंट करता है। दूसरी बात इसमें एक बात और, वेलकम के बाद यहाँ भी आप नेक्स्ट लाइन बीच में भी कर सकते हैं, स्लैश एन, टू के बाद slash N, the computer diary अलग रखेंगे। तो यहाँ एक ही लाइन में भी आप नेक्स्ट लाइन का अंदर मैसेज के अंदर भी आप slash N slash T use कर सकते हैं। जैसी आपकी रिक्वायरमेंट रहती है वैसे आप उसकी फॉर्मेटिंग कर पाएंगे। रन कर लेते हैं। पहले स्लैश एन है वो नेक्स्ट लाइन के लिए, फिर वेलकम के लिए स्लैश टी, फिर नेक्स्ट लाइन के लिए स्लैश, स्लैश एन यूज किया, फिर नेक्स्ट लाइन, और टू से पहले हम स्लैश टी भी लगा लेते हैं ताकि आगे मूव करे, स्लैश टी स्लैश टी। तो क्या होगा देखो कितने स्लैश एन है, एक दो तीन, तीन लाइनें नीचे छोड़ देगा, फिर टैब, एक दो टैब, फिर वेलकम, फिर आपका स्लैश एन नेक्स्ट लाइन, फिर दो टैब, फिर टू आएगा, slash N next line the computer diary आएगा। क्लियर। तो इस प्रकार से पूरा एनालिसिस पहले कोड में हो जाना चाहिए, आउटपुट कैसे आएगी वो हमें पहले से पता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये था आपका कोड जिससे हमने एक मैसेज लिखा, क्लियर, और उसकी फॉर्मेटिंग की। हर प्रोग्राम की बेसिक रिक्वायरमेंट यही रहने वाली है कि वॉइड मेन का ब्लॉक होगा, क्लियर स्क्रीन, गेट सी एच हमें पता है रोकना भी है प्रोग्राम, साफ भी स्क्रीन होनी चाहिए जाते ही, और उनकी हेडर फाइल। अब आगे धीरे धीरे इसमें बढ़ता रहेगा कंसेप्ट। अब हम इस मैसेज, एक से ज़्यादा मैसेज लिखने तो भी आप लिख सकते हो, अलग अलग भी लिख सकते हो। आप सी आउट स्टेटमेंट का यूज़ कीजिए। Again hello how are you और सेमी कोलन, ठीक है, ये सेमी कोलन वगैरह का आप ध्यान रखेंगे। अब एक मैसेज और आएगा पर ये नेक्स्ट लाइन में आना चाहिए, तो हम यहाँ स्लैश एन लगा लेते हैं पहले से ही। अब हम इसको रन करते हैं तो क्या होगा, अब ये दोनों मैसेज आएंगे, welcome to the computer diary और हेलो how are you भी मैसेज हमारा आ गया। क्लियर। तो ये प्रोग्राम था जिसमें हमने सी आउट स्टेटमेंट का यूज किया। क्लियर। अब इसके साथ फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम के बाद हम आपको सिखाएंगे ऑल अर्थमेटिक ऑपरेशन।
Addition, subtraction, multiplication, division, ये सिंपल प्रोग्राम आप कैसे C++ में रन कर सकते हैं। देखिए, हमारी कोशिश रहेगी आपको फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम से लेके एडवांस टॉपिक तक एक एक टॉपिक आपको सीरीज़ में बताएं, ठीक है। तो बिल्कुल बेसिक से लगे हैं हम। हम सबसे पहले देखिए लैंग्वेज में हमें मान लीजिए सबसे पहला प्रोग्राम बनाना है टेन प्लस टेन या टेन प्लस ट्वेंटी, दो नंबर का एडिशन करना है। तो टेन और ट्वेंटी दो नंबर हैं हमारे पास, उनका एडिशन करना है। तो टेन और ट्वेंटी को करने के लिए सबसे पहले ए में हम टेन डाल लेंगे, ए में टेन डाल दिया, बी में ट्वेंटी और सी में हम क्या करेंगे ए प्लस बी। अब हमें दो नंबर्स का एडिशन करने के लिए कितने वेरिएबल्स की ज़रूरत पड़ी, तीन ना, ए की, बी की और सी की। डायरेक्टली भी जोड़ सकते थे, पर इसमें वेरिएबल्स के थ्रू आपको एडिशन करना है। आप इंटीजर I N T, हमें तीन वेरिएबल चाहिए, A comma B comma C semicolon. तो मीन हमें पता है दो नंबरों का एडिशन करना है तो तीन टोटल वेरिएबल चाहिए हमारे को। ए में एक वैल्यू डाल देंगे, बी में दूसरी वैल्यू, सी में उन दोनों का जोड़। तो तीन चाहिए तो हमें पहले तीनों डिक्लेयर करने होंगे भी, तीन वेरिएबल हमें चाहिए। तो integer A B C semicolon से हमने डिक्लेयर किया, फिर हमने ए की वैल्यू असाइन की, बी की वैल्यू असाइन की और सी में क्या कर दिया, ए बी का जोड़ कर दिया। अब हमें सी को आंसर स्क्रीन पे दिखाना है। अभी आपको मैंने बताया है कि आंसर स्क्रीन पे कोई भी मैसेज दिखाना हो या वैल्यू तो सी आउट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे सी आउट और क्या आंसर दिखाना है, सी की वैल्यू। तो वैल्यू के लिए डायरेक्ट आप सी लिखें और सेमीकोलन लगाएं। इन्वर्टेड कोमा में डालेंगे तो वो मैसेज होगा, सीधा डायरेक्ट वेरिएबल का नाम लिखेंगे तो वो वैल्यू, उसकी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। अब टेन और ट्वेंटी की वैल्यू प्लस की थर्टी हो जाएगी सी में, और थर्टी सी को हमें सी को रिप्रेजेंट करना है। सी आउट में हम सी को प्रिंट करवा देंगे without inverted comma. Inverted comma लगा दिए सी के तो वो मैसेज बन जाएगा। अगर उसकी वैल्यू प्रिंट करानी है तो डायरेक्ट लिखेंगे। क्लियर? तो यहाँ ये बात थी समझने की, आपको दो नंबरों का एडिशन करना है तो तीन वेरिएबल लेने पड़ेंगे। इंटीजर टाइप, अब इंटीजर, फ्लोट, कैरेक्टर कुछ डाटा टाइप्स होते हैं, वो हम बताएंगे आपको धीरे धीरे करके। तो इंटीजर मतलब जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू रखेंगे आप तीनों में, बट उनमें पॉइंट्स की वैल्यू नहीं रख सकते आप, वो इंटीजर होते हैं। अगर पॉइंट्स वाला रखना है तो आपको फ्लोट टाइप, मान लीजिए कोई नंबर जोड़ना है या स्ट्रिंग जोड़नी है या पॉइंट्स वाले नंबर जोड़ने हैं, तो आपको वो वेरिएबल डिक्लेयर करते समय आपको बताना पड़ता है कि वो किस टाइप के वेरिएबल होंगे। तो इंटीजर लिखा, इसका मतलब क्या है, वो इंटीजर्स होंगे, उनमें पॉइंट्स की वैल्यू या करेक्टर आप नहीं डाल सकते। अगर पॉइंट्स वाले डालने तो हम फ्लोट लेंगे, आगे हम वो करेंगे प्रोग्राम तो आपको समझाएंगे। पहले हम सिंपल इंटीजर्स ले रहे हैं, थ्री, ए में वैल्यू, बी में वैल्यू, सी में ए प्लस बी, सी में डाटा आ गया। आंसर स्क्रीन पे जो दिखाना है उसको सी आउट से दिखाएंगे। तो सी आउट से हमने सी को यहाँ पर आउटपुट में दिखा दिया। क्लियर। अब ये सीक्वेंस है वॉइड मेन की। वॉइड मेन में सबसे पहले क्या है, क्लियर स्क्रीन, तो साफ स्क्रीन हो गई। फिर तीन वेरिएबल ले लिए, फिर ए में वैल्यू ले लेगा, बी में वैल्यू, सी में दोनों का जोड़। आउटपुट स्क्रीन पे क्या दिखेगा, सिर्फ सी आउट वाला। सी आउट में हमने क्या दिया है, सी को प्रिंट कराया। अब हम कंपाइल करते हैं पहले, कोई एरर तो नहीं कर दिया, कोई एरर नहीं है। फिर हम रन करेंगे। अब रन करने पे हमारे पास आंसर आ गया थर्टी। क्लियर। अब थर्टी जो आंसर हमारे पास आया है, ठीक है, जो थर्टी आपको आंसर दिखाई दे रहा है, क्लियर, ये आउटपुट स्क्रीन पे ये सी आउट की वजह से आया। क्लियर। अब उसके बाद हम आगे मूव करते हैं हम हमारे कॉन्सेप्ट को। अभी ये एडिशन था सी में, एडिशन को हमने प्रिंट करा दिया। हम इसके साथ मैसेज भी प्रिंट कराना चाहते हैं, भी मैसेज आए हमारे, सी की वैल्यू प्रिंट हो, साथ में मैसेज भी आए। तो यहाँ इन्वर्टेड कोमा में लिखेंगे द रिजल्ट इज, ये मैसेज है, कुछ भी आप लिख सकते हैं, द रिजल्ट इज, और आप कोई भी मैसेज विद सम सिंबल्स, और फिर अगेन आप ये ब्रेसेस यूज़ करेंगे, ठीक है, ब्रैकेट्स यूज़ करेंगे। आपने सी आउट लिखा, फिर आपने वो मैसेज डाल दिया, फिर अगेन सी की वैल्यू प्रिंट करानी है तो आपने सी को फिर सिंबल्स के साथ प्रिंट किया, तो मैसेज भी आ जाएगा जो भी लिखा है आपने, और सी की वैल्यू भी आ जाएगी। अब हम रन करते हैं इसको, तो आउटपुट पे आ गया द रिजल्ट इज थर्टी। अब ये मैसेज है, मैसेज में आप कुछ भी लिख सकते हैं, द सम इज या कुछ भी। तो इस प्रकार से हम एडिशन ऑफ टू नंबर कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अगर हमें सब्ट्रैक्शन करना हो तो जस्ट यहाँ एक सिंबल चेंज होगा और ये सब्ट्रैक्शन हमें दिखा देगा। हम इसको रन करते हैं तो ये आंसर आ गया। क्लियर। सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन करना है तो आप सिंबल यहाँ चेंज कर दें और फिर रन करें आप। तो मीन ऑल अर्थमेटिक ऑपरेशन आप डायरेक्टली ऐसे रन कर सकते हैं। तो सिंपल वेरिएबल लेना, उनमें वैल्यू और उनकी जो भी कैलकुलेशन करनी है वो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो ये arithmetic all operation C plus plus में आप कैसे परफॉर्म करेंगे, वेरिएबल्स कैसे लेंगे और मैसेज और मैसेज के साथ उसकी वैल्यू। अब हम ये चाहते हैं आउटपुट स्क्रीन पे ए और बी की वैल्यू भी आए, तो हम सी आउट राइट करेंगे, C out the first value is inverted comma, फिर वैल्यू किसमें, ए में, ए को प्रिंट करवा देंगे। C out the second value is और आप प्रिंट करवा देंगे बी, क्योंकि फर्स्ट वैल्यू हमारी ए में है, सेकंड वैल्यू हमारी बी में है और इनका एडिशन किसमें है, सी में। इसमें हम स्लैश एन स्लैश टी का भी यूज़ करते हैं थोड़ा, ताकि आउटपुट थोड़ी फॉर्मेटेड आउटपुट आए और हमें अलग अलग वो दिखाई दे। स्लैश एन नेक्स्ट लाइन के लिए आपको पता है हर लाइन में अलग अलग लाइन में ये तीनों स्टेटमेंट आएंगी। अब हम इसको रन कर लेते हैं। ये देखिए अब आ रहा है हमारे पास the first value is ten, the second value is twenty, the result is two hundred, क्योंकि इसमें हमने मल्टीप्लिकेशन किया हुआ है। तो इस प्रकार से हम मैसेज के साथ वैल्यूज़ प्रिंट करा सकते हैं और सिंपल वैल्यू भी सीधी भी करवा सकते हैं। तो this is the first basic या अर्थमेटिक ऑल ऑपरेशंस इसमें परफॉर्म हो रहे हैं हमारे प्रोग्राम के अंदर। भी हम वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करें, उनको डायरेक्ट वैल्यू कैसे असाइन करें और उनके साथ कोई कैलकुलेशन कैसे करें। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने फर्स्ट बेसिक प्रोग्राम आपको बताया कि कैसे इसमें रन होता है और अर्थमेटिक ऑपरेशन बताए। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके और एडवांस कंसेप्ट को एक एक करके पढ़ते चलेंगे, बारीकी से एक एक कंसेप्ट को धीरे धीरे समझेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।